Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास हिंदी NCERT के पाठ तीन बस की यात्रा के प्रश्न उत्तर समझेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कारण बताए का प्रश्न एक। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ़ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। लेखक के मन में हिस्सेदार साहब के लिए श्रद्धा क्यों जग गई? तो इसका उत्तर है, लेखक के मन में बस कंपनी के हिस्सेदार साहब के लिए श्रद्धा इसलिए जग गई कि वह टायर की स्थिति से परिचित होने के बावजूद भी बस को चलाने का साहस जुटा रहा था। कंपनी का हिस्सेदार अपनी पुरानी बस की खूब तारीफ़ कर रहा था। बलिदान की ऐसी भावना दुर्लभ थी, जिसे देखकर लेखक हतप्रभ हो गया, यानी कि आश्चर्यचकित हो गया, और उसके प्रति उनके मन में श्रद्धा भाव उमड़ता है। इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो में हमने ये देखा था स्टूडेंट्स कि बस का जो हिस्सेदार था, जो बस का मालिक था, उसे पता था कि मेरी बस कितनी खराब दशा में है, इसकी हालत कितनी खराब है, लेकिन उसके बावजूद वो उसी बस में सफ़र कर रहा था, जिसकी वजह से लेखक उससे प्रभावित हो गया कि ये ऐसा खतरा उठाने के लिए इतना साहस कैसे जुटा रहा है, जबकि इसे पता है कि इस बस में सफ़र करना कितना खतरनाक है। इसलिए उसके मन में उस मालिक के लिए, बस के मालिक के लिए श्रद्धा भाव आ गया। प्रश्न दो है, लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। लोगों ने यह सलाह क्यों दी? इसका उत्तर है, लोगों ने लेखक को यह सलाह इसलिए दी क्योंकि वे जानते थे कि बस की हालत बहुत खराब है। बस का कोई भरोसा नहीं है कि यह कब और कहाँ रुक जाए। शाम बीतते ही रात हो जाती है और रात रास्ते में कहाँ बितानी पड़ जाए कुछ पता नहीं रहता। उनके अनुसार यह बस डाकिन की तरह है। प्रश्न तीन है, ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं, लेखक को ऐसा क्यों लगा? जब ड्राइवर ने बस को स्टार्ट किया था स्टूडेंट्स, तो लेखक को ऐसा लग रहा था कि जैसे कि पूरे की पूरी बस ही इंजन है। हमें यह बताना है कि लेखक को ऐसा क्यों लगा। जब बस चालक ने इंजन स्टार्ट किया तब सारी बस झनझनाने लगी। लेखक को ऐसा प्रतीत हुआ कि पूरी बस ही इंजन है।
मानो वह बस के भीतर न बैठकर इंजन के भीतर बैठा हुआ हो, अर्थात इंजन के स्टार्ट होने पर इंजन के पुर्जों की भांति बस के यात्री हिल रहे थे। प्रश्न चार है, गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है, लेखक को यह सुनकर हैरानी क्यों हुई? बस की वर्तमान स्थिति देखते हुए इस प्रकार का आश्चर्य व्यक्त करना स्वाभाविक था। देखने से लग नहीं रहा था कि बस चलती भी होगी, परंतु जब लेखक ने बस के हिस्सेदार से पूछा तो उसने कहा, चलेगी क्यों नहीं, अपने आप चलेगी। और यह सुनकर लेखक को आश्चर्य हुआ कि यह बस इस हालत में भी चल सकती है, वो भी अपने आप। प्रश्न पाँच है, मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। लेखक पेड़ों को अपना दुश्मन क्यों समझ रहा था? इसका उत्तर है, बस की जर्जर अवस्था से लेखक को ऐसा महसूस हो रहा था कि बस की स्टीयरिंग कहीं भी टूट सकती है तथा ब्रेक फेल हो सकता है। ऐसे में लेखक को डर लग रहा था कि कहीं उसकी बस किसी पेड़ से टकरा ना जाए। एक पेड़ निकल जाने पर वह दूसरे पेड़ का इंतजार करता था कि बस कहीं इस पेड़ से न टकरा जाए। यही वजह है कि लेखक को हर पेड़ अपना दुश्मन लग रहा था। अब हम पढ़ेंगे पाठ से आगे का प्रश्न एक, सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके नेतृत्व में, किस उद्देश्य से तथा कब हुआ था? इतिहास की उपलब्ध पुस्तकों के आधार पर लिखिए। तो इसका उत्तर है, सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में दिसंबर 1930 में कांग्रेस के लाहौर में होने वाले अधिवेशन में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध किया गया था। यह ब्रिटिश में ट के साथ ये छोटी ई की मात्रा आएगी, इसे आप ठीक कर लीजिएगा। इसमें संपन्न किसान समुदायों जैसे गुजरात के पाटीदार और उत्तर प्रदेश के जाटों ने सक्रिय भाग लिया था। और यहाँ पर समुदाय नहीं है, ये समुदायों है, इसको भी ठीक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमें यह बताया गया है स्टूडेंट्स कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था, ये दिसंबर 1930 में गांधी जी के नेतृत्व में लाहौर में कांग्रेस के अधिवेशन में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध किया गया था और इसमें ब्रिटिश सरकार के खिलाफ हर बात में असहयोग की बात की गई थी कि हम किसी भी काम में ब्रिटिश सरकार का सहयोग नहीं करेंगे। और इसमें गुजरात के पाटीदार और उत्तर प्रदेश के जाटों ने सक्रिय भाग लिया था। और इसके उद्देश्य क्या थे? इसके निम्नलिखित उद्देश्य थे। किसानों द्वारा व्यावसायिक खेती करने के कारण व्यापार में मंदी और गिरती कीमतों से बहुत परेशानी थी।
उनकी नगद आय समाप्त होने से उनके लिए लगान का भुगतान करना मुश्किल हो रहा था। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ चारों ओर असंतोष का वातावरण बन गया था। लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता को कांग्रेस ने मुख्य लक्ष्य माना। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए इसे ही सबसे उपयुक्त माना गया। ब्रिटिश सरकार द्वारा किए जा रहे शोषण के खिलाफ इसे सर्वोत्तम हथियार के रूप में अपनाया गया कि हम ब्रिटिश सरकार के साथ किसी तरह का सहयोग नहीं करेंगे। ये कांग्रेस को लगता था कि सबसे बढ़िया हथियार है ब्रिटिश सरकार के खिलाफ और इसे ही सविनय अवज्ञा कहा गया। प्रश्न दो है, सविनय अवज्ञा का उपयोग व्यंग्यकार ने किस रूप में किया है, लिखिए। इसका उत्तर है, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में सरकारी आदेशों का पालन न करने के लिए किया गया था। इसमें अंग्रेजी सरकार के साथ सहयोग न करने की भावना थी। लेखक ने सविनय अवज्ञा का उपयोग बस के संदर्भ में किया है। वह इस प्रतीकात्मक भाषा के माध्यम से यह बताना चाह रहा है कि बस विनयपूर्वक अपने मालिक व यात्रियों से उसे स्वतंत्र करने का अनुरोध कर रही है। बस का हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था। यानी कि बस ये कहना चाह रही थी कि अब मुझे स्वतंत्र कर दो, मुझे आज़ाद कर दो, अब मैं चल नहीं सकती हूँ। और वो एक तरह से असहयोग कर रही थी। बिल्कुल वैसे ही जैसे भारतीय ब्रिटिश सरकार के साथ असहयोग कर रहे थे, वैसे ही यह पुरानी और इतनी बुरी हालत में यह बस अपने मालिक और अपने यात्रियों के साथ असहयोग कर रही थी। प्रश्न तीन, आप अपनी किसी यात्रा के खट्टे मीठे अनुभवों को याद करते हुए एक लेख लिखिए। तो इसका उत्तर है, पिछली गर्मियों की बात है कि मुझे अपने एक मित्र के बड़े भाई के विवाह में शामिल होने के लिए शिमला जाने का अवसर मिला। गर्मियों की छुट्टियाँ थी, दो मित्रों के साथ जाने का कार्यक्रम बना लिया। हम जब बस अड्डे पहुँचे तो प्राइवेट बस का कंडक्टर ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगा रहा था, साधारण किराए में एसी बस में शिमला चलो। हमारे मुँह से शिमला निकला कि उसने हमारा सामान बस में रख दिया और किराया वसूला और कुछ सवारियाँ और बैठ गई और वो बस को एकांत में खड़ा करके चला गया। दो घंटे के बाद वापस आया। हम सब पैसे वापस मांगने लगे तो बस का ड्राइवर उछल कर, यहाँ पर आप लिखेंगे बस का ड्राइवर उछल कर सीट पर बैठ गया।
ड्राइवर बस को स्टार्ट करने की कोशिश करने लगा, लेकिन बस स्टार्ट नहीं हुई। तब उसने सवारियों को धक्का लगाने को कहा। तब कहीं जाकर बस स्टार्ट हुई। टूटी बस की खिड़कियों का शोर, यहाँ पर आप लिखिएगा खिड़कियों खिड़कियों का शोर और बिना एसी के सर में दर्द हो रहा था, जबकि कंडक्टर ने कहा था कि ये एसी बस है, जबकि उसमें एसी नहीं चल रहा था, जिसकी वजह से लेखक और उनके मित्रों के सर में दर्द होने लगा। एसी के बारे में पूछा तो बोला, अभी ही खराब हुआ है। फिर उसने एक प्राइवेट होटल पर बस खड़ी कर दी। कंडक्टर बोला, यहाँ सस्ता और स्वादिष्ट खाना मिलता है। बाद में पता चला, सस्ते के नाम पर हमको लूटा है। कंडक्टर और ड्राइवर ने मुफ़्त में अपना पेट भर लिया होगा। रात दस बजे शिमला पहुँचे, बड़ी मुश्किल से बारात में शामिल हो सके। हमने कसम खाई, अब ऐसी बस में सफ़र नहीं करेंगे। उस घटना को याद करके आज भी गुस्सा भी आता है और हँसी भी। अब हम पढ़ेंगे मन बहलाना। प्रश्न है, अनुमान कीजिए, यदि बस जीवित प्राणी होती, ये जीवित है और वह बोल सकती तो वह अपनी बुरी हालत और भारी बोझ के कष्ट को किन शब्दों में व्यक्त करती, लिखिए। तो इसका उत्तर है, यदि बस जीवित प्राणी होती तो कहती, मैं बस हूँ। माना कि आज मैं वयोवृद्ध हो गई हूँ, यानी कि बहुत बूढ़ी हो गई हूँ, पर आज से तीस साल पहले मैं जवान थी। उस समय मालिक मेरा बहुत ध्यान रखता था। रोज सुबह नहला धुलाकर मेरे भोजन, यानी कि डीजल, तेल, ग्रीस का प्रबंध करता था। मेरी खिड़कियों पर पर्दे लगे होते थे। टेप रिकॉर्डर से मधुर संगीत गूंज, गूंजता रहता था। मुझे जरा सी गंदी देखकर मालिक ड्राइवर कंडक्टर को डांटता था। आज वो दिन नहीं रहे। मैं वृद्धावस्था में पहुँच चुकी हूँ। मेरे शरीर का ढांचा गलकर जगह जगह से टूट चुका है। खिड़कियों में गिने चुने ही कांच रह गए हैं। आज चलते समय सारा शरीर हिलता कांपता है। आँखों यानी कि हेडलाइट की रोशनी भी क्षीण हो चुकी है, कमज़ोर हो चुकी है। ऐसा लगने लगा कि मेरा अंत समय निकट आ रहा है। मेरी ऐसी जीर्ण दशा पर भी मालिक को दया नहीं आती। उसने मुझे बस के ड्राइवर को ठेके पर दे दिया है। मेरे बूढ़े शरीर का ख्याल किए बिना इतनी सवारियाँ भर लेता है कि मेरा अंग अंग दुखने लगता है। कई बार तो हाथ पैर जवाब दे जाते हैं और मुझे रुक जाना पड़ता है। अब मैं इतना बोझ उठाने के काबिल नहीं रही, पर यह बात मालिक को कौन समझाए।
अब हम देखेंगे भाषा की बात का प्रश्न एक। बस, वश, बस, तीन शब्द हैं। इनमें बस सवारी के अर्थ में, वश अधीनता के अर्थ में और बस पर्याप्त यानी कि काफ़ी के अर्थ में प्रयुक्त होता है। जैसे बस से चलना होगा, मेरे वश में नहीं है, अब बस करो। उपयुक्त वाक्य, वाक्यों के समान वश और बस शब्द से दो दो वाक्य बनाइए। तो वश से हमने पहला वाक्य बनाया है, आजकल के बच्चों को समझाना सबके वश की बात नहीं। और वश से हमने दूसरा वाक्य बनाया है, भगवान की करनी मनुष्य के वश में नहीं। और बस शब्द से हमने पहला वाक्य बनाया है, बस करो, कितना खाओगे? और दूसरा वाक्य है, बस करो, इतना काफ़ी है। प्रश्न दो है, हम पाँच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे घंटे भर बाद मिलती है। ऊपर दिए गए वाक्यों में ने, की और से आदि वाक्य के दो शब्दों के बीच संबंध स्थापित कर रहे हैं। ऐसे शब्दों को कारक कहते हैं। इसी तरह दो वाक्यों को एक साथ जोड़ने के लिए की का प्रयोग होता है। कहानी में से दोनों प्रकार के चार वाक्यों को चुनिए। तो यहाँ पर उत्तर में हम लिखेंगे कारक शब्द से निर्मित वाक्य। यह समझ में नहीं आता कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है। यह बस पूजा के योग्य थी। बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस में जा रहे थे। प्रश्न तीन है, हम फ़ौरन खिड़की से दूर सरक गए, चांदनी में रास्ता टटोल कर वह रेंग रही थी। दिए गए वाक्यों में आई सरकना और रेंगना जैसी क्रियाएँ दो प्रकार की गतियाँ दर्शाती हैं। ऐसी कुछ और क्रियाएँ एकत्र कीजिए जो गति के लिए प्रयुक्त होती हैं, जैसे घूमना इत्यादि। उन्हें वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो इसका उत्तर है टहलना। दादाजी को टहलना अच्छा लगता है। चलना चलना सेहत के लिए बहुत लाभदायक है। प्रश्न चार है, कांच बहुत कम बचे थे। जो बचे थे, उनसे हमें बचना था। इस वाक्य में बच शब्द को दो तरह से प्रयोग किया गया है, एक शेष के अर्थ में और दूसरा सुरक्षा के अर्थ में। नीचे दिए गए शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके देखिए। ध्यान रहे, एक ही शब्द वाक्य में दो बार आना चाहिए और शब्दों के अर्थ में कुछ बदलाव होना चाहिए। एक तो हमें जल को प्रयोग करके दिखाना है और हार को, और दोनों के अर्थ अलग अलग होने चाहिए। तो पहला उत्तर हमने लिखा है जल के लिए। मीना गर्म जल से बुरी तरह जल गई। पहले जल का मतलब है पानी और दूसरे जल का मतलब है जल जाना।
हार के लिए हमने यह लिखा है, प्रतियोगिता के इस पड़ाव में जिसकी जीत होगी उसे मोतियों का हार मिलेगा और जिसकी हार होगी वह प्रतियोगिता से बाहर हो जाएगा। इस हार का मतलब है माला और ये हार है हार जाना। पांचवा प्रश्न है, बोलचाल में प्रचलित अंग्रेजी शब्द फ़र्स्ट क्लास में दो शब्द है, फ़र्स्ट और क्लास। यह क्लास का विशेषण है फ़र्स्ट, यानी कि फ़र्स्ट क्लास की विशेषता बता रहा है। चूँकि फ़र्स्ट संख्या है, फ़र्स्ट क्लास संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। महान आदमी में किसी आदमी की विशेषता है महान, यह गुणवाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण और गुणवाचक विशेषण के दो दो उदाहरण खोजकर लिखिए। तो संख्यावाचक विशेषण के यहाँ पर हमने तीन उदाहरण लिखे हैं, चार, आठ और दस। और गुणवाचक विशेषण के भी हमने, गुणवाचक विशेषण के हमने दो उदाहरण लिखे हैं, चांदनी रात, समझदार आदमी। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.